अगर वीडियो स्किप करोगे तो कुछ भी समझ नहीं आएगा इसलिए वीडियो पूरा देखना दे निवाद आज के नए वीडियो में आपका स्वागत है तो आज हम देखने वाले है एक पेंट की कटिंग जिसमें हमारी कमर रहेगी वो रहेगी 30 इंच इसके अगले वीडियो में हमने 28 इंच देख लिया था और आगे हम और फिक हम यहां पर सभी पेंट के कटिंग के वीडियो देखन कोंच सब्सें के वाले हैं तो यहां पर दिखर तो यह हमारा ओल्वेज डिस्प्लिय ओन रहेगा क्या आपको दिखा धिए गा उससे पहले मैं आपको बता दू कि यह कपड़ा कि हम यहां पर तरीके से प्रेस करके बिठाएंगे और अगर हमारा कम कपड़ा रहेगा तो भी हम किस तरीके से कटिंग करेंगे इसके लिए आप हमारा यह वाला वीडियो देख सकते हैं इसमें हमने फूल डीटेस में बता है यह वीडियो हमारा कड़ीबन 9 मिनिट से उपर का वीडियो हो है उसमें हमने फूल डीटेल्स में बता है कि कौनची साइस के हिसाब से कितना कपड़ा चाहिए और इसको हम किस तरीके से बिच्छाएंगे तो यह वीडियो में हम इसकी कटिंग देखने वाले है उसे पहले में बता दू कि अब भी तक आपने हमारी दूसरी चैनल हर शिता बिटी को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए तो यहां पर सबसे पहले में यह मार्किंग और यह मार्किंग कर दिया हुए यह हमार आगे का पला और पिछे का पला हमारा इतना उठके कटिंग होएगा तो हमें इतना एक्स्ट्रा छोड़ देना है यानि पीछे कपड़ा इतना बाहर रखे और आगे का कपड़ा इतना कम रखे यह बात में आपको बता दूँ तो अभी सबसे पहले हम यहां पर इसका मार्किंग करेंगे तो देखें यहां पर सबसे पहले हम प्लस एक इंच हम एक्स्ट्रा छोड़ देंगे यहां पे हमारा हाफ elastic और हाफ belt आएगा इसके लिए इतना हमें एक्स्ट्रा एक इंच का छोड़ देना है कुला कि करना है लेकिन जबी हम अलग यहां पे हमारा यह आप हमारा stitching वाला वीडियो देख ले ना इसमें मैंने full बताया हुआ stitching का वीडियो भी हमारा already बन चुका है तो यहाँ पर हमें plus 1 inch छोड़ देना अगर आपका elastic बड़ा है इससे तो आप 10 inch छोड़ दीजिए तो यहाँ पर हमारी आएगी सववा दस इंच पर उसके बाद हमारा गुट नहीं का का मारकिंग कर देना है और यह हमारे मारकिंग हो जाने के बाद यह लाइनों को मिला लेंगे इतना हमारा मार्किंग हो जाने के बाद एक बात में आपको बता दो कि अगर वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दे और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दे अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक जरूर कर देना इतना हमारे यह मार्किंग हो जाने के बाद अभी हम सबसे पहले यहाँ पर इसकी थाई देखेंगे तो उसमें हम अलग से तीन उंगल इस तरीके से ज्यादा रखे ही नाप लेते हैं तो आप भी यह बात का खयाल रखे तो यहाँ पर 25 इंच है तो इसको हमें दो के साथ डिवाइट करना है तो यह हमारा हो जाएगा करीबन साड़े बारा इंच तो साड़े बारा इंच को हम य मार्किंग करने के बाद इसको इस तरीके से और एक मार्किंग कर देंगे यह वाला मार्किंग हो जाने के बाद दीखे यहां से हम इसको ना पेंगे तो यह करनी वाला पार्ट में हमारा रहा है साथ इंच तो दीखे यहां पर भी हम साथ इंच पर एक मार्किंग कर देंगे यहाँ पर भी और यहाँ पर भी हम 7 इंच पर मार्किंग कर देंगे यह वाला मार्किंग हो जाने के बाद अभी सबसे पहला हम यहाँ पर कमर भी देख लेते हैं तो यहाँ पर जो हमारी इसकी कमर है वो 30 इंच है दीखे यहां पर जो थाई मोहरी में हमें 2 के साथ डिवाइट करना है, 4 के साथ नहीं, सिर्फ कमर में हमको 4 के साथ डिवाइट करना है अभी तक आपने हमारी दूसरी चनल हर सी तभी टिक को सब्सक्राइब नहीं किया, तो उसकी लिंग डिस्क्रिप्शन में है, अब जाके सब्सक्राइब कर ले तो यहां पर जो इसकी कमरे होए 30 इंच को हम 4 के साथ डिवाइट करेंगे, तो यह हमारी करीबन आएगी 7 इंच तो दिके, यहां से हम इसको इस तरीक हैसे रखेंगे, और 7 इंच पर एक मार्किंग करेंगे, उसके बाद निए अप ही चुप्छ लगने वाला है, तो यहां एक्स्ट्रा मार्किंग हम rule 10 इंच को रिकर लगते हैं, और 1 इंच का चितना बड़ा टक्स लेंगे उसके इसाफ से एक मार्किंग कर देंगे और उसके बाद और वापस एक इंच का और मार्किंग करेंगे जो यहां सी लाई में दबने के बाद थोड़ा इसके लिए तो यह वाला मार्किंग हमें देख लेना है और जब हम यहां पर थाई के नाप करेंगे तो यहां पर 12.15 लिए थाइ थी तो यहां पर हमें इसको सवा इंच इस तरीका से सवा इंच अंदर की परफ एक मार्किंग कर देना है यह मैं अभी आपको आगे बता रहा हूँ क्यों क्यों करना है वो यह हमारा मार्किंग हो जाने के बाद अभी देखिए पहले तो मैं यह लाइनों को मिला लेता हूँ ताकि आपको समझने में आसानी हो तो देखे यहाँ पर यह सबी एक स्ट्रेट लाइन को हमें इसका बिसका सेंट्रल लेना है अभी देखे यह हमें यह नहीं देखना बलकि यह देखना है और देखे यहाँ पर हम अभी एक शेप देंगे अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे एक लाइक जरूर करे और यहाँ से आप हमारी चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं और साथ में बेल आइकन भी दबाए ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे एक लाइक जरूर अधि इतना हमारा मार्किंग हो जाने के बाद अभी हम इसका घुटना देखेंगे तो देखे हैं गृटना इसका हमार है वो 16 इंच है और वो यह भी हमने इस तरीके से लुजिंग में रख के ही नाप लिया है इसमें हमने सिर्फ दो उंगल का यह लूजिंग दिया है और कस्टमर को पुछा है कि आपको कितना लूज चाहिए तो यहां पर हमारा 16 इंच है तो इसको दो के साथ डिवैट करेंगे तो यह हमारा आएगा 8 इंच लेकिन यहां पर देखिए यहां पर जो हमारा 8 इंच आएगा वो किस तरीके से आएगा तो देखिए चार इंच यहां पर और चार इंच यहां पर तो यह हमारा हो जाएगा 8 इंच तो देखिए यहां पर इस तरीके से तो यह हमारा यहां पर भी है 4 इंच आएगा और वही सेम प्रोसेस से हमें मौहरी का मार्किंग करना इसकी मौहरी है वो है 12 इंच तो देखे 12 का अदा होता है 6 इंच तो 3 इंच यहां पर आएगा और 3 इंच यहां पर यानि यह हो जाएगा हमारा 6 इंच देखे यहां पर भी हमने यह रखा है 3 इंच और यहां पर भी 3 इंच तो यह हमारा हो जाएगा करीबन 6 इंच उसके बाद दीखे मौहरी हमें यहां से इस तरीके से स्ट्रेट नहीं लेनी बलके हलकी सी इस तरीके से क्रोस में लेना है यह मार्किंग को और दूसरा मार्किंग से क्रोश में कर देंगे वह मैं आपको बाद में बताऊंगा और यहां पर हमें इसको इस तरीके से स्ट्रेट मार्किंग करना है तो यह वाला इतना हमारा मार्किंग हो जाने के बाद देखी यह लाइन को हम सेपटी के मज़़चे मिला लेंगे देखे, इस तरीके से हमने मिला दिया हुआ, अभी दिख ए, हमें cutting पीछे का पार्ट, ये तो हमारा होक्अ ये आगे हमें इसमें, इसमें ही पीछे का पार्ट cutting करने है, उसे पहले में बताँ दूखे, अभी तक आपने वीडियो हमारा लाइक ने किया तो वीडियो को लाइक जरूर करें तो देखें यहाँ पर हमें सिलाइका दबेगा और यहाँ पर भी हमें सिलाइका एक्स्टा दबेगा तो यहाँ पर 2 इंच शिलाई का हमार जाएगा तो यहाँ पर 2 इंच इस तरीके से पूरे में हमने losing देना है इतना हमारा marking हो जाने के बाद यहाँ से हम इसको देखेंगे तो यह देखे यहाँ पर हमार करने वाला part होता है वहाँ पर हमारा आ रहा है करीबन सवा 13 इंच तो यहाँ पर भी वही सेम प्रोसेस से हम सवा 13 इंच पर एक marking कर देंगे और यह marking करने के बाद यहाँ पर भी हमारा जो पीछे का पल्डा है वो 2 इंच उठके cutting होएगा इसके लिए हमने यहाँ पर का पीछे वाला part है उसको ज्यादा रखा है मिला देंगे और यहाँ पर भी हम shape देंगे गोलाई में और यहाँ पर भी shape पट्टे के मदद चे हम यह लाइनों को भी मिला देना है तो यहाँ पर भी हमने देखिए इस तरीके से हमें extra marking कर देना है और यह वाला इतना हमारा हो जाने के बाद अभी से cutting करने के लिए तयारे लेकिन cutting किस तरीके से करेंगे वो पहले यहाँ पर आपको जबे mistake मत करना पहले में जो जिसा बोलता हूँ वैसा आप समझ लीजी अगर आपका कम कपड़ा रहेगा तो भी हमारा जो cutting करने का style है वो ऐसे ही रहेगा जो हम यहां से और यहां तक इस तरीके से पिछे वाला पार्ट हम cutting कर देंगे तो यह तो हो गया हमारा पिछे वाला पार्ट और फिर हमारा जो पिछे वाला पार्ट है यह वाला पार्ट है उसको हम हटा देंगे और उसके बाद दिखिए इसको यहां से और यहां से, फिर यहां से cutting कर देंगे, और यह तो हमारा पहले साई cutting हो गया हो, और फिर यहां इसको सिलने के लिए तयार है, तो यहां पर हम side pocket भी लगा सकते हैं, तो side pocket वाला भी हमारे वीडियो बन चुका है, और इसको हम stitch केसे करेंगे, यहां पर हमारा half belt आएगा और पिछे के तरफ पर इलास्टिक आएगा तो स्टिचिंग का वीडियो भी हमारा ओल्रेडी 22 मिनिट का बनके वीडियो है वह आप हमारा दूसरी चैनल हर्शी तबी टिक पर जाके देख सकते हो उसकी लिंक में डिस्क्रिप्शन में देदूंगा और चैनल की लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में देदूंगा वहाँ जाके आप कौन्ची साइज पर कितना कपड़ा चाहिए और उसकी तरीके से कटिंग करेंगे तो वह आप जरूर देख लेना तो आज के लिए बस इतना ही मिलते एक नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई